फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। गाइस आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं वुमेन्स क्रिकेट का आईसीसी वुमेन्स टी ट्वेंटी का जो मैच नंबर नाइन्थ खेला जाएगा इसके बारे में। वेस्ट इंडीज़ वुमेन्स और इंडिया वुमेन्स के बीच में आप लोगों को ये मुकाबला देखने को मिल जाएगा और आज के दिन के दो मुकाबले खेले जाएंगे। डबल हीडर का ये पहला मुकाबला है, आप लोगों को इसके बाद एक और वीडियो मिल जाएगी, उसके लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके आप लोग ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके रखना। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बाकी अगर telegram के चैनल पर नहीं हो तो आ जाना, आफ्टर टॉस कुछ भी फर्दर अपडेट फाइनल टीम वगैरह मुझको पोस्ट करनी होती है तो मैं यहीं पे दे पाऊंगा। चार नवंबर का सबसे पहले आप लोग पिन मैसेज चेक कर लेना, वीडियो के कमेंट बॉक्स डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, आ सकते हो। लिंक वर्क ना करे तब क्रिक टू फाइव एट जीरो इतना भी लिख करके सर्च करके आ सकते हो, ठीक है। सही जगह पे आना, इसके लिए चार नवंबर जैसे मैं बता रहा हूँ, पिन मैसेज आप लोग जरूर चेक कर लेना। वीडियो पे बैक आते हैं। देखिए पंद्रह फरवरी को आप लोगों को छः बज के तीस मिनट पे अपने भारत टाइम अनुसार ये मुकाबला न्यूलैंड्स केपटाउन के ग्राउंड में होता हुआ दिख जाएगा। बात करते हैं दोस्तों, देखो यहाँ से पिच रिपोर्ट की। पिच रिपोर्ट दिखाऊं उससे पहले मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट चीज़ दिखाऊंगा यहाँ से। ये देखो, पहला मुकाबला जब केपटाउन के ग्राउंड पे खेला गया था तो एक लो स्कोरिंग वाला मुकाबला हुआ था और जनरली मैं हमेशा यही कहता हूँ वुमेन्स क्रिकेट में लो स्कोरिंग ही मुकाबला होता है। अब देखो श्रीलंका वुमेन्स एक सौ उनतीस बनाई थी, लेकिन विकेट चार ही इन्होंने गंवाया था, फिर भी एक सौ उनतीस बनाई थी। आई थिंक चार विकेट पे इनको एक सौ पचास एक सौ साठ बनाना चाहिए था, लेकिन नहीं बना था। और यही हमेशा मैं कहता हूँ। एक और मुकाबला यहाँ से देखिएगा, वन फिफ्टी के अंदर यहाँ पे पाकिस्तान टीम ने बनाया था, इंडिया पाकिस्तान का मुकाबला था केपटाउन के ही ग्राउंड पे। फिर से देखिए वन एक सौ पचास के अंदर फिर से स्कोरिंग हुआ था, यहाँ तो एक सौ तीस के अंदर हो गया था बांग्लादेश श्रीलंका के मुकाबले में। और देखते हैं, और यहाँ पे मुकाबला नहीं हुआ। तो आते हैं फिर से वीडियो पे। तो बेसिक जो यहाँ पे समझाने का मेरा आप लोगों को तात्पर्य ये है कि जो वुमेन्स के नाइन्टी परसेंट मुकाबले होते हैं ना, वो एक लो स्कोरिंग मुकाबले होते हैं और इस ग्राउंड के हिसाब से एक आप लोग एवरेज स्कोर मान के चल सकते हो एक सौ बीस एक सौ तीस। बाकी जो स्पिनर होते हैं ना, वो आप लोगों को अच्छा खासा यहाँ पे रोल प्ले करते हुए दिख सकता है, अच्छे खासे विकेट निकाल सकते हैं स्पिनर्स। इस ग्राउंड पे टी ट्वेंटी डोमेस्टिक देखिएगा और टी ट्वेंटी आई की सॉरी रिकॉर्ड बता रहा हूँ, आठ मुकाबले खेले गए, बैट फर्स्ट भी चार और चेज करने वाली टीम ने भी चार मुकाबले को वन किया है, जो कि एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर है वो एक सौ बीस एक सौ तीस रहने वाला है। इंडिया वुमेन का हाईएस्ट एक सौ छाछठ चार विकेट के नुकसान पे, श्रीलंका वुमेन्स का ही यहाँ पे लोएस्ट स्कोर है नब्बे रन आठ विकेट के नुकसान पे। स्कोरिंग पैटर्न देखिएगा जो कि मोस्टली स्कोर बना है एक सौ पचास के अंदर बना है और कहीं ना कहीं आप लोग इस मुकाबले में भी एक सौ पचास के अंदर ही स्कोर मान के चलना ज़्यादा बेस्ट रहने वाला है। बात करते हैं वेस्ट इंडीज वुमेन्स की, क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकते हैं विथ रिसेंट स्कोर कार्ड के साथ। तो देखो हीली मैथ्यूज के साथ स्टेफनी टेलर ओपनिंग की थी। मैथ्यूज जहां बयालीस का स्कोर की थी, खैर बॉलिंग से विकेट नहीं निकाल पाई थी, टीम की कैप्टन खिलाड़ी हैं। स्टेफनी टेलर एक्स कैप्टन खिलाड़ी हैं, इन्होंने तीन का स्कोर किया था, बॉलिंग ये नहीं करती हैं आजकल। शमीना कैंपेबल चौंतीस का स्कोर इन्होंने किया था और शबीका गजनबी दो का स्कोर की थी, चैनरली हेनरी चौदह का स्कोर की थी, बॉलिंग से भी दो विकेट निकाली थी। नेशन ने नौ रनों का स्कोर किया था। वहीं एफी फ्लेचर को एक विकेट मिला था। बाकी यहाँ से देखोगे जेड जेम्स, शमीना कॉनल, इन लोगों को विकेट मिला नहीं था। शकीरा सेलमन, रशादा विलियम्स की बैटिंग नहीं आई थी।
अब इनके तरफ से ना दो ही तीन खिलाड़ी हैं, जैसे कि हीली मैथ्यूज, स्टेफनी टेलर और चेंड्रिक चेनरिली हेनरी का नाम मान के चल सकते हो, तीन खिलाड़ी। और शबीका जो शमीना कैंपेबल है वो भी आप लोग मान सकते हो फिफ्टी फिफ्टी परसेंटेज वाली खिलाड़ी हैं। तो जो तीन खिलाड़ी हैं ना उसके बावजूद ये खिलाड़ी अच्छी हैं, बाकी सब अपने दिन पे चलने वाली खिलाड़ी हैं। इनके तरफ से ओपन डेथ बॉलर तो देखो चेनरली हेनरी, शमीना कॉनल ओपनिंग में, डेथ में हीली मैथ्यूज, एफी फ्लेचर को मान सकते हो। बॉलिंग की इन्फॉर्मेशन की बात की जाए, जो बॉलर्स अच्छे खासे ओवर डालते हैं तो वुमेन्स क्रिकेट में जनरली वैसे कुछ फिक्स नहीं रहता है, मोस्टली ऑलराउंडर खिलाड़ी खेलते हैं। तो देखो हेनरी अच्छे खासे ओवर डाल गई थी, बाकी हीली मैथ्यूज भी डाल सकती हैं, फ्लीचर का नाम मान के चल सकते हो, शकीरा सेलमन और कॉनल और जेड जेम्स मुझको लगता है आपस में डिवाइड करेंगे। स्क्रीनशॉट ले लेना, आप लोग इसको खुद भी बेहतर समझ सकते हो। बात करते हैं इंडिया वुमेन्स की, क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकते हैं विथ रिसेंट स्कोर कार्ड के साथ। तो याशिका भाटिया सत्रह का स्कोर की थी, इनके साथ शेफाली वर्मा ओपनिंग करने आई थी, तैंतीस का स्कोर की थी। अब बॉलिंग भी कर रही हैं, पिछले कुछ दिनों से ये बॉलिंग भी कर रही है, under nineteen T twenty world cup जिता कर आ रही हैं। जमीमा रॉड्रिग्स तिरपन रनों का स्कोर किए थे, कैप्टन हरमनप्रीत कौर के सोलह रन थे। वहीं ऋचा घोष हालिया फॉर्म इनका बहुत अच्छा है, अभी आरसीबी के टीम में आई थिंक इन्होंने नीलामी में इनको खरीदा गया है। हारलैंड डियोल बैटिंग नहीं आई थी, दीप्ति शर्मा वहीं पूजा वास्टकर ने एक एक विकेट निकाला था, राधा यादव को दो विकेट मिला था, गायकवाड़ और यहाँ से रेणुका सिंह को कोई विकेट मिला नहीं था। इनके तरफ से ओपन डेथ बॉलर तो देखो ओपनिंग में रेणुका सिंह, दीप्ति शर्मा को मान सकते हो, डेथ में दीप्ति शर्मा, रेणुका सिंह, राजेश्वरी गायकवाड़ नाम मान के चल सकते हो। बॉलर जो कि अच्छी खासी इनके तरफ से ओवर कर गई थी, तो यहाँ से देखिएगा आप लोग दीप्ति शर्मा के चार ओवर थे, राजेश्वरी गायकवाड़ के चार, राधा यादव, पूजा वास्टकर, इन्होंने चार चार ओवर किया था। बाकी एक ओवर जो रेणुका सर सिंह के कटे थे वो यहाँ से शेफाली वर्मा ने डाला था। वैसे अगर बात की जाए ना ऑप्शन की तो आप लोगों को हरमनप्रीत कौर भी बॉलिंग करती है, ठीक है, तो आप लोग देख सकते हो। बात करते हैं जब ये दोनों टीम आपस में भिड़ती है तब कौन से खिलाड़ी किस प्रकार का परफॉर्मेंस करती है। तो स्टेफनी टेलर देखिए इकसठ का एवरेज है, बहुत इंपॉर्टेंट ये खिलाड़ी रहने वाली है। हीली मैथ्यूज तेईस का एवरेज, वैसे ऑलराउंडर खिलाड़ी है तो ये वैसे भी इंपॉर्टेंट है। एस कैम्पेबल मात्र सत्रह का एवरेज है, दस मुकाबले एक सौ सत्रह रन। हीली मैथ्यूज बॉलिंग से भी देखिए बारह में ग्यारह विकेट, शकीरा सेलमन सात में सात विकेट, एफी फ्लेचर नौ में पाँच विकेट, करिश्मा रामक्रैक एक में एक विकेट। इंडिया वुमेन्स के तरफ से हरमनप्रीत कौर पचहत्तर का एवरेज है, लेकिन इनका बैटिंग क्रम नीचे है, तो अगर टॉप ऑर्डर जब कोलैप्स करेगा ना तभी इनकी बैटिंग आ सकती है, लेकिन वेस्ट इंडीज बॉलिंग में उतना जान मुझको लग नहीं रहा है कि इंडिया के टॉप ऑर्डर को इसी तरह ढा दिया जाए। जमीमा रॉड्रिग्स सत्तर का एवरेज है, सात मुकाबले एक सौ अड़तीस रन। शेफाली वर्मा पाँच मुकाबले एक सौ अंठावन चालीस का एवरेज है। बॉलिंग से दीप्ति शर्मा सात पारी में चौदह विकेट इनके नाम है, राधा यादव छः में आठ विकेट, शिखा पांडे आठ में आठ विकेट, पूजा वास्टेकर छः में छः विकेट। बाकी देखो इंडिया यहाँ से वेस्ट इंडीज वुमेन्स के ओवरऑल सारे खिलाड़ी को रिकॉर्ड है, अगर आप चाहो तो देख सकते हो, रीड कर सकते हो, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, ठीक है, बिल्कुल यहाँ से देख लेना आप लोग। बाकी देखो वही बता रहा हूँ, स्टेफनी टेलर बॉलिंग करती है लेकिन पिछले कुछ महीनों सालों से नहीं कर रही हैं, लेकिन कभी भी कर सकती है, देख सकते हो आप लोग रिकॉर्ड। इंडिया वुमेन्स के भी ओवरऑल जितने खिलाड़ी हैं सबका यहाँ से रिकॉर्ड वगैरह लिखा हुआ है, डाटा आप लोग पूरा रीड करके चल सकते हो। बाकी की बात है ड्रीम इलेवन पे चल के हम लोग डिस्कस करते हैं। देखो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर ऑप्शन, उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर आप लोग कर लेना।
अब देखो विकेट कीपर में ऋचा घोष ही बेस्ट में देखने को मिल रही है, वाई भाटिया का बैटिंग क्रम नीचे रहने वाला है, रसादा विलियम्स का तो और नीचे रहने वाला है, तो ऋचा घोष को आप अपनी टीम में बिल्कुल ट्राई करके चल सकते हो। बैटिंग सेक्शन से जमीमा रोड्रिग्ज टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेंगी, प्लस इनका हेड टू हेड में बहुत अच्छा यहाँ पे रिकॉर्ड है, तो ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली। शेफाली वर्मा बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रही है, ज़्यादा नहीं एक ही ओवर करेंगे लेकिन अच्छी खिलाड़ी है। हार्ड हिटर रोहित शर्मा जैसी बैट्समैन है, अच्छा खासा स्कोर करके दे सकती हैं। उसके बाद देखो स्टेफनी टेलर, जिनका कि हेड टू हेड में मैंने आप लोगों को रिकॉर्ड दिखाया 50 प्लस की एवरेज है, ये खिलाड़ी आज के मुकाबले में इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अब देखो स्मृति मंधाना खेलेंगे तो 100% ये टीम में जगह बनाने वाली है, पहले मुकाबले के लिए अनअवेलेबल थी लेकिन यहाँ पे अगर अवेलेबल हो चुकी है तो ये फिर 100% टीम में जगह बनाएंगे। फिलहाल के लिए तीन बैट्समैन मेरी टीम में जगह बना रहे हैं। ऑलराउंडर सेक्शन से दीप्ति शर्मा, हीली मैथ्यूज, सी हेनरी और पूजा वास्टकर, ये चार खिलाड़ी मुझको बहुत इंपॉर्टेंट लग रहे हैं और चारों को मैंने अपनी टीम में जगह दिया है। और यहाँ से कोई आ, सही खिलाड़ी दिख नहीं रहा है। तो बॉलिंग सेक्शन से राधा यादव, रेणुका सिंह ठाकुर और राजेश्वरी गायकवाड़, ये तीनों इंपॉर्टेंट खिलाड़ी लग रही हैं। बाकी एफी फ्लेचर एक विकेट टेकर नेचर के बॉलर है, खैर ये भी, लेकिन ज़्यादा मुझे इन पे भरोसा नहीं आ रहा है, तो फिलहाल तीन ही बॉलर्स मुझको बेस्ट में दिख रहे हैं। अब अगर ना यहाँ से, जैसे कि मैं बार बार कह रहा हूँ, स्मृति मंधाना खेलेंगी तो मैं अपने टीम में हंड्रेड परसेंट इनको ट्राई करूँगा। कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पे देखो कैप्टन हीली मैथ्यूज ओपनिंग के साथ साथ चार ओवर आप लोगों को कम से कम दे सकती हैं, या और वीसी के तौर पे शेफाली वर्मा के साथ जा रहा हूं। अब देखो लोग यहां से ना दीप्ति शर्मा को बना रहे हैं, लेकिन मान लो अगर इंडिया यहाँ पे वेस्ट इंडीज़ की टीम 110 वर्ष करके ऑल आउट हो जाती है और मान लो बॉलिंग से अगर दीप्ति शर्मा एक ही विकेट निकाल पाती है और बैटिंग आएगी नहीं तो फिर दिक्कत हो सकता है। वहीं शेफाली वर्मा ओपनिंग करेंगी, प्लस हार्ड हिटर बैट्समैन है, तो अगर 30-35 भी कर देती हैं तो बहुत कम गेंदों में करके दे सकते हैं, तो स्ट्राइक रेट वगैरह के भी पॉइंट मिल सकते हैं। और मान लो एक ओवर फेंकती हैं, उसी में अगर एक विकेट भी निकाल लेती है तो 50 से 60 पॉइंट इजीली ये प्रोवाइड करा सकती हैं। तो इस वजह से फिलहाल मेरी टीम की वीसी ये रहने वाली है। तो फिलहाल कुछ इस प्रकार की टीम बनकर रेडी हो रही है, जहाँ पे captain Hayley Matthews, vice captain Shafali Verma, आप बिल्कुल दीप्ति शर्मा को बना के चल सकते हो। बाकी स्मृति मंधाना खेलेंगे तो वो फिर टीम में जगह बनाने वाली है। तो ये सब जानने के लिए आप लोग telegram के चैनल पर अगर नहीं हो तो आ सकते हो, जिसका लिंक मैंने वीडियो के कमेंट बॉक्स डिस्क्रिप्शन में दिया है। सेकंड चैनल है, एक बार ध्यान से आना। चार नवंबर का आप लोग जो पिंड मैसेज है वो ज़रूर चेक कर लेना, ठीक है। बाकी उम्मीद है कि आप लोग आ जाओगे। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक।